Hello guys, welcome to our channel Easy tutorial point. तो makaut के exam form में जो पेमेंट सेक्शन है, पेमेंट सेक्शन अभी तक इनकम्प्लीट है, बट हमारे जो फॉर्म है वो कॉलेज के ओर से वेरीफाइड हो गया है, बट पेमेंट अभी भी इनकम्प्लीट दिखा रहा है। ओके, तो हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, एंड पेमेंट अगर आपके कॉलेज के थ्रू होता है हर सेमेस्टर में तो नो प्रॉब्लम, तो आप लोग एक स्टेप को फॉलो कीजिएगा, उसके बाद हो जाएगा। एंड अगर पेमेंट नहीं होता है, पेमेंट आपको खुद से करना पड़ता है हर सेमेस्टर में, तो आप लोग खुद से पेमेंट करना पड़ेगा। ओके, तो ये रहा फॉर्म, मैं इसको ऊपर क्लिक कर देता हूँ। ओके, तो आप लोग व्यू में जाओगे, तो व्यू में जाकर आप देखोगे your form is verified by your college but payment is not made, please pay and ask your college to pay to complete the form process, please contact your college for any concern. Okay, तो पेज ये जो फॉर्म है, ये फॉर्म तो वेरीफाई हो गए कॉलेज की ओर से, बट पेमेंट नहीं हुआ है अभी तक। ओके, तो अगर आपका कॉलेज हर सेमेस्टर एग्जाम के लिए पे कर देता है तो नो प्रॉब्लम, आपको छोटा सा एक स्टेप होगा, उस स्टेप को आपको फॉलो करना होगा। उसके बाद आपका पेमेंट डायरेक्ट कॉलेज में चला जाएगा, उसमें होल्ड रहेगा, उसके बाद कॉलेज के थ्रू ये पेमेंट सक्सेसफुली हो जाएगा, नो प्रॉब्लम। ओके, तो नीचे आप लोग देख सकते हो, नीचे आप लोग देख सकते हो ये पेमेंट अभी तक इनकम्प्लीट है। ओके, वेरीफाइड हो गया है बट इनकम्प्लीट है। आप लोगों को I confirm the above करना पड़ेगा, ठीक है, टिक मार्क करना पड़ेगा। उसके बाद कंफर्म फॉर पेमेंट इसमें क्लिक करना होगा, ठीक है, मैं क्लिक कर देता हूँ, तो प्लीज़ वेट है। ओके, then देखो प्रोसीड टू पेमेंट दिखा रहा है, ठीक है, प्रोसीड टू पेमेंट। तो इसमें अगर आप क्लिक करोगे तो आपको पेमेंट सेक्शन में चले आओगे। ओके, देखोगे ये payment method, exam type, courses, semester, amount and payment type कैसे करोगे ऑनलाइन। ओके, तो इसमें आप ऑनलाइन में क्लिक करोगे, ऑनलाइन क्लिक करने के बाद आपको credit card, debit card, SBI net banking है, net banking on others. Okay, इसमें बोला in case your previous transaction is not update then click button to previous. Previous जो ट्रांजेक्शन है वो आप लोग कर सकते हो। आप इसमें क्लिक करोगे डेबिट कार्ड में, ठीक है, तो डेबिट कार्ड में आप क्लिक करोगे तो नीचे आप लोग देख सकते हो पूरा क्लियर हो गया। उसके बाद 20 GST यानी कि इसका सर्विस चार्ज लगेगा 1.8% फीस। ओके, उसका प्रोसीड टू पे करोगे, ये प्रोसीड टू पे करोगे, उसका डेबिट कार्ड ऑप्शन में चला जाएगा, नो प्रॉब्लम। ठीक है, तो मैं नहीं करूँगा क्योंकि मेरा जो कॉलेज है पेमेंट कर देता है। ठीक है, उसके बाद प्रोसीड टू पे करके आपका जो भी स्टेप होगा उस स्टेप फॉलो कीजिएगा एंड डेबिट कार्ड के थ्रू आप लोग को कर देना पड़ेगा। ओके, एंड जिस कॉलेज में हो जाता है खुद से करता है, जिस कॉलेज के थ्रू हो जाता है ये पेमेंट, वो लोग प्लीज़ इस पेमेंट को ना करें। ओके, आपके कॉलेज में बात करें कि आपके कॉलेज में क्या पेमेंट कर देगा, नो प्रॉब्लम। उसके बाद ही इस स्टेप को फॉलो करना, प्रोसीड टू पे करना पड़ेगा। ठीक है, एंड जिन कॉलेज में नहीं करता है उन लोगों को करना पड़ेगा। ठीक है, तो आज इस वीडियो में इतना ही। आप फिर से डैशबोर्ड में जाओगे उसके बाद मेक पेमेंट में जाओगे तो आप लोगों को देख सकते हो, नो प्रॉब्लम, ठीक है। ऑनलाइन में फिर से जाओगे तो आप लोग देख सकते हो, ओके, कर सकते हो। उसके बाद ये जो प्रिंट आउट कर लेना आप लोगों को, एग्ज़ाम फॉर्म में जाके इसको एक बार प्रिंट आउट कर लेना है, ठीक है। नीचे जाओगे इसको प्रिंट कर लेना है, ठीक है। एंड प्रोसीड टू पेमेंट करोगे तो आपको खुद कर पाओगे पेमेंट। तो चलो, अगर वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक कमेंट कर देना, ओके, एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।